Everyone, welcome to our channel. दोस्तों, घर और किचन के काम जो है हर गृहिणी चाहती है कि उनका काम जो इजी हो जाए, साथ में बहुत सारी सेविंग हो और कुछ भी ऐसी चीज़ें जो कि बेकार में वेस्ट नहीं जाए, क्योंकि हमारे सामानों में जो है बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं और इसे ख़रीदने में बहुत सारे खर्चे भी होते हैं। तो इसी सिलसिले में ज़्यादातर कुछ ऐसे tips tricks लाई हूँ जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकते हैं। तो वीडियो में बने रहिएगा पूरे एंड तक। तो चलिए देखते हैं आज की पहली टिप। लिपस्टिक से रिलेटेड अक्सर क्या होता है दोस्तों, लिपस्टिक जो है हम सबके साथ बहुत ही ज़्यादा शिकायत होती है कि क्या होता है, हम लोग जब भी कहीं जाते हैं बाहर घूमने हो या शादी हो या पार्टी हो, हम लोग जो है लिपस्टिक लगा कर के जाते हैं। और फिर होता क्या है दोस्तों कि लिपस्टिक जो है हमारे घंटे दो घंटे में या फिर कुछ खाने पीने के बाद जो है लिपस्टिक छूट जाती है। तो ऐसा है बहुत सारे लोगों के साथ, फिर जो है उनका फेस देखने बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। लोगों के साथ ऐसी शिकायत होती है कि हमारी लिपस्टिक जो है खाना पीना खाने के बाद जो है लिपस्टिक छूट जाती है, चाहे वो कितनी भी महंगी वाली लगा लें या सस्ती वाली लगा लें, उनके साथ ये प्रॉब्लम होती है। तो फिर कहते हैं कि नहीं, लिपस्टिक जो है अच्छी वाली भी अच्छी नहीं होती, खाने के बाद छूट ही जाती है। तो ऐसा सुनने को बहुत ही ज़्यादा मिलता है। तो आप आज मैं दोस्तों आज के साथ ऐसी टिप्स शेयर कर रही हूँ जिससे कि आप कितना भी खाना पीना खा लेंगे ना, जो आपकी जो है लिपस्टिक बिल्कुल भी छूटने वाली नहीं है। तो चलिए कौन सी है वो tips and tricks आपको मैं बताती हूँ। तो यहाँ पे देखिए, एक मैंने स्टिक वाली शेयर की है, एक मैंने लिक्विड वाली ली है। तो चलिए आपको टिप्स बताती हूँ जिससे कि आपका काम इजी हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए, मैंने पहले जो लिपस्टिक लगाई थी वो उसे मैंने साफ़ कर लिया है। तो दोस्तों चलिए मैं बताती हूँ क्या है वो तरीका जिससे कि आपकी लिपस्टिक जो लॉन्ग लास्टिंग रहेगी, कितना भी खाना पीना खाएंगे वो छूटेगी नहीं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी आप लिपस्टिक अप्लाई करने जा रहे हो ना, उससे पहले आप फेस में तो फाउंडेशन लगाती ही हो, साथ में थोड़ा सा जो है अपने लिप्स पे भी अप्लाई कर लीजिए, हल्का मात्रा में, ज़्यादा नहीं करना है आपको। तो क्या होता है ना, जिस तरीके से आप फेस में अप्लाई करते हो उसी तरीके से जो है आपको अपने लिप्स पे भी अप्लाई करना है हल्की मात्रा में। इस तरीके से अप्लाई करने के बाद जो दोस्तों आप जो है अपने लिपस्टिक को अच्छे से लगा लीजिए अपने अपने तरीके से, अपने शेप में, अपने कलर में। अब ये जो लिपस्टिक है ना दोस्तों, आप कितना भी खाना पीना खाएंगे, कितना भी कुछ भी डांस कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, पानी पी लीजिए, दिन भर रहिए, आपका लिपस्टिक जो है बिल्कुल भी आपके लिप्स से छूटेगी नहीं। ये आजमाया हुआ टिप्स है, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो आप ये टिप्स अपना के देखिएगा ज़रूर, एंड then हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अभी चल रहा है शादियों का सीज़न और सभी लोग चाहते हैं कि हमारे फेस पे जो है मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे, अच्छी दिखे। तो ये तरीका अपना के आप अपने फेस को अच्छे दिखा सकते हो, ब्राइट लग सकते हो। आशा करती हूँ ये tips and tricks आपको अच्छे लगे होंगे। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है हमारे ऑयल बॉटल से रिलेटेड। फ्रेंड्स, ऑयल बॉटल जो होते हैं हम लोग सभी इसमें किचन में जो है तेल रखने में यूज करते हैं। बट होता क्या है दोस्तों, जब हम जैसे जैसे हम लोग यूज करते हैं ना, यूज करते करते क्या होता है, तो तेल जो है जब भी कढ़ाई में डालते हैं ना, उसकी वजह से जो थोड़ा बहुत बचते बचते ना इस तरीके से जो है जाते जाती है, ये पेंदी में जाके लगती है। और जहाँ भी हम लोग रखते हैं ना अपने डब्बे को फ्लोर पे किचन में, वहाँ पे जो है तेल जो लग जाती है और चिपचिपा हो जाता है। पूरा बॉटल तो चिपचिपा होता ही है, साथ में हमारे फ्लोर भी गंदे होते हैं, चिपचिपे हो जाते हैं, जिसे कि हमें साफ़ करना एक झंझट सा लगता है। दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आप मैंने भी इससे पहले बहुत सारे वीडियो बताई हूँ इसके बारे में, आज एक और टिप्स बता रही हूँ। आपको क्या करना है, इस तरीके से फॉइल पेपर लीजिए, कोई भी यूज किया हुआ, ऐसा नहीं कि जूठा वाला लीजिए। जैसे कि कभी कभार क्या होता है ज़्यादा फट जाती है और बच जाती है, तो वही वाला मेरा भी यहाँ पे है बचा हुआ। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको इस तरीके से ले लेना है, इस तरीके से, बस इतना हमें चाहिए जिससे कि इसकी पेंदी जो है अच्छे से कवर हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब हमें इतने ज़्यादा जो है ना ये फॉइल पेपर की ज़रूरत नहीं है, तो हम लोग जो है इसे फाड़ के रख लेंगे। बहुत सारी चीज़ों में आप छोटे छोटे टुकड़े भी बहुत सारी चीज़ों में यूज कर सकते हैं फॉइल पेपर के, बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं। अब क्या करना है दोस्तों, इसे जो है अच्छे से पेंदी में इस तरीके से कवर कर लीजिए, कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए हमने कवर कर लिया है। अब क्या किया, यहाँ पे क्या करना है, आपको एक रबड़ से इसे सिक्योर कर लीजिए ताकि ये खुल के निकले ना, हमें परेशानी ना हो बार बार। अब यहाँ पे रबड़ लगा दिया ना तो ये बिल्कुल भी गिरेगा नहीं, बिल्कुल भी खुलेगा नहीं, हटेगा नहीं। अब क्या करना, आप जो भी तेल इसमें रखेंगे ना, अब खाने बनाने के बाद देखिए अभी मेरा ख़त्म हो चुका है, अभी मैं इसमें ट्रांसफ़र करने वाली हूँ तेल। अब जब भी खाना बनाएंगे निकालेंगे, अगर थोड़ा बहुत गिरता भी है ना तो सारे जो तेल हैं वो इस फॉइल पेपर के अंदर जाके गिरेंगे, आपके फ्लोर में बिल्कुल भी नहीं लगेगा और फ्लोर जो है बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। तो इस तरीके से आप अपने काम को इजी कर सकते हो और अपने तरीके को बदल सकते हो। तो इस तरीके से कर लेंगे ना। आप चाहे तो इसे आप सप्ताह में जब भी लगे आपको कि ये काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका है, आप इसे रिमूव कर लीजिए एंड then दूसरा जो है इसे फिट कर लीजिए। तो इस तरीके से आपके फ्लोर भी गंदे नहीं होंगे, आपको ज़्यादा भार भी नहीं पड़ेगा। तो आशा करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले टिप्स की तरफ। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से ब्रेड से रिलेटेड। फ्रेंड ब्रेड जब भी हम लोग अक्सर लाते हैं ना तो इसे जो है पूरा यूज नहीं हो पाता है, कुछ इस तरीके जो ब्रेड बच जाते हैं। और क्या होता है दोस्तों, अगर आप ब्रेड को इस तरीके से खुले ही छोड़ देते हैं, इसकी वजह से क्या होता है आपके ब्रेड की एक्सपायरी डेट ख़त्म नहीं होती है, बट हमारे ब्रेड जो है ना काफ़ी ज़्यादा हार्ड होते हैं, सख्त हो जाते हैं, जिसे कि हम लोग खाना पसंद नहीं करते। ये देखिए कुछ ज़्यादा ही जो ऊपर वाले होते हैं वो और भी ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं। अब अभी जो मौसम चल रहा है धीरे धीरे जो है गर्मी आने वाली है, तो ये बहुत ही जल्दी जो है आपका एक दिन में ही अगर आप खुले छोड़ते हो ना तो ये सारे ब्रेड जो है काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे, इसे आप खाने में बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। दोस्तों इसे आप बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट कर सकते हो फटाफट से एकदम इंस्टेंट में। तो चलिए इसे कैसे करना है आपको मैं बताती हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे कढ़ाई में जो है मैंने पानी लिया, आप अपने तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे मैंने देखिए इस थाली को बिछा दिया है।
अब क्या करना है दोस्तों, आपके पास जितने भी ब्रेड है ना जो ये हार्ड हो चुके हैं, आपको इस तरीके से इस पर बिछा देना है कुछ इस तरीके से। अब इस तरीके से जो इसे करने से ना इससे क्या होगा कि इस पर जो है स्टीम लगेगी थोड़ी सी, इस वजह से जो है ये आपके जो है ब्रेड है ना काफ़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। आपको इस तरीके से करके बस एक या 2 मिनट के लिए इस तरीके ढक दीजिए और इसे गर्म खोलने के लिए गर्म पानी पे चढ़ाने के लिए छोड़ दीजिए। 2 मिनट जैसे ही होगा आप खोल के देखेंगे दोस्तों। तो चलिए 2 मिनट का वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे 2 मिनट हो चुका है। अब देखिए इसकी हालत, आपको 2 मिनट से भी बहुत ही ज़्यादा कम टाइम लगेगा। ये देखिए कितनी अच्छे से एकदम ताज़े और फ्रेश हो चुके हैं पहले जैसे, अब खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो है ना ये कमाल के आइडिया। आशा करती हूँ ये tips and tricks आपको अच्छे लगे होंगे, यूजफुल लगे होंगे। ये देखिए कितने अच्छे से खाने के लिए फिर से रेडी हो गया ना, एकदम ताज़े और गरम गरम फ्रेश वाले। ये देखिए, आशा करती हूँ tips and tricks आपको अच्छे लगे होंगे, यूजफुल लगे होंगे। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है दोस्तों इस तरीके से है नेल पेंट से रिलेटेड। फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है हमारे पास जो है ना कलर कलर के लेते लेते ना बहुत सारे जमा हो जाते हैं और फिर क्या होता है दोस्तों इसे जितना हम लोग यूज नहीं करते उससे ज़्यादा जो जल्दी ये सूख जाते हैं। आपके साथ भी ऐसा होता है। तो फिर क्या होता है हमारे जो पैसे जो है वेस्ट हो जाते हैं, हमारे नेल पेंट सूख जाने की वजह से हम लोग पूरा जो है इसका यूज नहीं कर पाते हैं। तो आप इसे जब भी आपके साथ ऐसा हो कि आपके नेल पेंट सूख गए हैं, आप इसे फेंकने वाले हो, तो फेंकने से पहले हमारी ये टिप्स को आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। दिन देखिएगा कि आपके जो नेल पेंट है पहले से भी ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे और बिल्कुल अच्छे से काम करेंगे। तो चलिए बताती हूँ आज के आपके साथ शेयर करती हूँ कि कैसे इसको आप ठीक कर सकते हो। दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है पानी। अब इसे अच्छे से गर्म करना है। जब ये खौलने को आए दोस्तों तब क्या कीजिए, इस तरीके जो आपके पास छन्नी होते हैं ना, या फिर अगर ये छन्नी नहीं है तो जो थाली होते हैं छेद वाले, आप यहाँ अगर आपके पास इस तरह की छन्नी नहीं है तो आप यहाँ पे इस तरीके की जो थाली होते हैं ना, आप इसका किसी भी ऐसे छन्नी टाइप के जो बर्तन होते हैं ना, आपको इसका यूज करना है। अब देखिए दोस्तों अब क्या करना है, अब इसे पानी जो है गर्म हो रही है। अब यहाँ पे मैंने छन्नी रख दिया है। अब क्या कीजिए, जितने भी आपके पास नेल पॉलिश हैं जो ख़राब हो रहे हैं, आपको क्या करना है, इस तरीके से एक कपड़ा बिछा लीजिए छन्नी के ऊपर। अब पेंट ख़राब हो चुके हैं ना, सूख रहे हैं, आपको उसका जैसे देखिए ये दो मेरे नेल पेंट है ना, ये ज़्यादा ख़राब होने को आए हैं, ये 3 ठो जो है। तो चलिए अब मैं सबको डाल देती हूँ इस तरीके से अच्छे से। अब क्या करना है, इसे आप अच्छे से ढक दीजिए, ठीक है। इस तरीके ढकने के बाद जो है इसके ऊपर आप फिर से एक और कपड़ा रख इसे। अब इसे ढकने के बाद इसे 5 मिनट के लिए ऐसे ही खौलने दीजिए पानी को। कम से कम आपको इसे 5 मिनट के लिए खौलाना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लगभग 5 मिनट हो चुका है। अब मैं इसे बंद कर दूंगी। अब देखिए मैं इसे निकालती हूँ, ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब चलिए देखते हैं दोस्तों कि क्या हाल है इसके। ये देखिए काफ़ी अच्छे से जो है इसमें स्टीम आ चुकी है।
देखिए काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है अभी ये, देखिए कुछ इस तरीके से। तो चलिए अब मैं आपको इसका यूज करके दिखाती हूँ कि कैसा इसका हाल है। तो ये जो देखे थे ना आपने, इसमें जो है ज़्यादा इसमें ये हो सूख गया था। ये देखिए मेरी बच्ची जो है इस तरीके से ये ख़राब कर चुकी थी। तो चलिए अब मैं आपको इसी का यूज करके दिखाती हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाता है और काफ़ी अच्छे से ये काम करने लगता है। दोस्तों आप यकीन नहीं करेंगे कि इस तरीके से आपके जो नेल पेंट कितने अच्छे हो जाएंगे, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। आशा करती हूँ ये टिप्स आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगे होंगे। चलिए ये वाला हो गया और मेरा जो है ये दूसरा दिखाती हूँ मैं। ये जो है ना ये भी काफ़ी ज़्यादा सूख चुका था, इसकी हालत देखिए। तो चलिए अब मैं इसे भी खोल करके दिखाती हूँ। ये जो जैम हो जाते हैं ना, ये भी बहुत ही अच्छे से खुलने लगते हैं ये नेल पेंट जो है। अब देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो चुका है और बहुत ही अच्छे से ये वर्क करने लगा। आशा करती हूँ ये टिप्स आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे, यूजफुल लगे होंगे। ये देखिए तो कैसा लगा ये टिप्स आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।